सुपर हाईवे, जमाली पुल, अई, अल अजहर गार्डन, जेविचमे, इसकीम ट्रेट्रिय, कर्राची, ग्रेस टायलक्स रेजिडेंसीज, अपार्टमेंट जी, बुकिंग, चार लख रुपे खा, महानो किस्त, 35,000 रुपे खा, बुकिंग, अई, तफसिलाज जिलाए, ए स्क्रिप्ट राइटर भी थे, वहीद मुराद अपनी दिलकश अदकारी और पुरकशी शख्सियत और गाने पिक्चराइडिशन के लिए एक अलग मकाम रखते थे, ये कावजे पूल जैसे चेरे, मज़ा खुडा तेरे आखमी का, तेहे कोई काश ये बता दे, मकाम उंच बाद हरकों का तो ये भी कहना था, कि वहीद मुराद जैसा गाना पिक्चराइड करते थे, उनके पाई का इंडो पार्क में कोई सानी नहीं है, वहीद मुराद दो अक्तूबर 1938 को सियाल कोट में पैदा हुए, उन्होंने गवर्मेंट SM कालिज कराची और फिर जामे कराच की डिगरी हासिल कर रखी थी, वहीद मुराद की पहली फिल्म बतोर हीरो, हीरा और पत्थर थी, जो 1964 में रिलीज हुई, इनकी वैसे तो बहुत यादगार और लाजवाल फिल्में थी, निकिन फिल्म अर्मान उनकी लाजवाल फिल्मों में से सरे पहरिस थी, जिसके गाने आज भी लोगों की जबान पर आही जाते हैं, इस फिल्म ने कामियाभी के तमाम रिकॉर्ड्स तोड़ दिये, और ये फिल्म तक्रिबन डेर साल सेल्मा घरों की जीनत बनी रही, वहीद मुराद ने दरजनों फिल्मे की, वो एक बेंतिहार रूमैंटिक हीरो थे, वहीद मुराद फिल्मों में हिट होने से पहले ही, शादी के बंदन में बन चुके थे, इसके बावजूद उस दोर की हर लड़की के दिल की धड़कन बनी रहते थे, जब मशूर अदाकारा की शादी, अदाकार मुहमद अली और अदाकारा शबनम की शादी, म्यूदिशन डॉबिन घोश के साथ हुई, तो इन दोनों ही टॉप हीरो की शोहरों ने, इनको वहीद मुराद के साथ काम करने से मना कर दिया, और यही से, वहीद मुराद के फिल्मी जवाल का सफर शुरू हुआ, फिर ये भी देखा गया, के टॉप का हीरो मावन अदाकारी करने पर मजबूर हो गया, जो के बहुत दुख का मकाम था, उनके इस जवाल के साथ ही, इनके बेहत करीबी साथ ही इस मुश्किल वक्त में उनको यही कुछ वहीद मुराद के साथ हुआ, इसके बाद वहीद मुराद ने मुक्तलिफ नशावर चीजों का इस्तमाल शुरू कर दिया, इसी दौरान उनका एक इंतहाई संगीन एकसिडंट हुआ, जिसकी वज़े से उनका चेहरा भी बिगड़ गया, अपने इंतकाल से एक दिन कबल, वहीद मुराद ने अपने बेटे आदिल मुराद की साल गिरा मनाई, और फिर एक दिन एक दोस्त के घर में मुरदा पाए गए, इस तरह पाकिस्तान के इस चौकलेट हीरो का दर्दनाग अन्जाम हुआ, वहीद मुराद साहब को आसिफ अली जर्दारी सदर ने 2010 में सितारा इम्टास से नवाजा, वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर ले, शुक्रिया